हेलो दोस्तो नमस्कार आज हम जाएंगे रैपिड एक्स के सफर करने 20 तारिक को हमारे परदान मंतरी जी ने रैपिड रेल का उद्गाटन किया और 21 तारिक से ये आम जंता के लिए खोल दी गई तो आज हम जा रहे हैं रैपिड रेल का एकस्पीरियंस लेने की कैसा सफर है यह स्टेशन है रैपिड रेल का गाज़ेबाद वाला और यहां से हम एंटर करेंगे और सब से अच्छी बात यह है कि यहां पे पार्किंग एवेलिमिला कार स्की फिला लिफ्ट के कि आर यह इसका फर्स्ट फ्लोर है यह भिए खाली है शायद इसपर कोई प्लान होगा कि क्या करनाहे कुछ कुछ बनाने का यह लेकिन खाली पड़ा है फिलाल नहीं से हमें एक और ऊपर जाना है जहां पर ट्रेन आएगी यह एसकेलेटर से हैं एसकेलेटर से उपर जाते हुए और यह एसकेलेटर चल नहीं रहा है तो अब साइद हमें सीडियों से जाना पड़ेगा और सीडियों से उपर जाते हुए और फर्स टाइम रैपिड रेल कर सफर करने जा रहे हैं आज हम यानि कि मैं अनिकेत और अनिकेत की मम्मी तो अब हम यह आ चुके हैं यहां से हमें टिकट खरीदने होंगे ट्रेन एक्चलिस से भी उपर वाले फ्लोर पे चल रही है तो इदर ही आप जो मशीन देख रहे हैं इस टिकट ली जातीत है अब यह माज़ आपको दिखाते हैं कि कैसे टिकट लेते हैं इन मशीन से टिकट करना है स्टैंडर या प्रिमियम लेना है फिर आप अपना स्टेशन देखिए व कॉन्टस्टेशन इसको स्लेक्ड करेंगे आपका खराय दिखाए जा है हमने दोहाई सेलेक्ट किया था दोहाई का 60 रुपीज है प्रीमियम वाले गा तो हमने यूपी आई से पेमेंट किया अब यहां से आप अब इसको स्कैन करेंगे तो आप अपने पेटीम से इसको पे करेंगे फिर आपकी टिकट आ जाएगी 60 रुपे लगे हमारे गाजबा से दोहाई के और अभी इसका भी उद्गाटन हुआया था इसे सजा रखा था काफी अच्छे से यह डिजाइन्स बना रखें जैसे आप देख सकते हैं पीछे निकेट के पीछे और यह देखिए जहां पर ट्रेन आएगी यह भी काफी अच्छे से सजा रखा है पूरा का आप देख एक दम बढ़िया मस्त लग रहा है देखने में दोस्तों हमसे एक बड़ी जलती होगए कि हम ना साही बार बात जाने वाली साइड पर आ गए हैं तो फिलाल हमें दूसरी तरफ जाना पड़ेगा जिससे कि हम दुहाई की तरफ जाएं इस्टेशन बहुत बढ़ हैं तो आप बूसरी साइड जाते हुए लाल तो अब हम यह आ गए हैं और ट्रेन भी आगी हैं दुहाई के लिए सब सची बात यह हैं तो आप देख सकते हैं कि रेल से अलागे इसमें बैरिकेट्स लगाए हुए यह तो यह जब ट्रेन आए आके रुकेगी तो यह खुलेंगे और तब आप अंदर जाएंगे तो इसमें जैसे लोग गिरने का या लोग धका मुक्की करते हैं तो उस पिछे खड़े होते हैं कि बार लोग धका मारे तो ट्रेन पर गिरने के चांज रहते हैं तो इसमें ऐसा नहीं होगा तो यह बहुत अच्छा फीचर है इसमें रैपिड रेल का तो हम यहां से जा रहे हैं प्रीमियम की तरफ इसमें दो चैंबर है कि स्टेंडर फ्लाल हम स् प्रीमियम में जाने पाए तो हम स्टैंडर वाले में चड़ गए क्योंकि हम उदर टाइम ज्यादा लग रहा था तो इतना सोचा कि उधर चले जाते हैं वापिस स्टैंडर वाले में चड़ तो हम अब गुलधर पर उत्तरेंगे जो नेक्स्ट इस टेशन है गाज़ेबाद क कि अफिर वहां से प्रीमियम लिए अफिर प्रीमियम में चड़ करें तो आप देखिए अनिकेट भी है बाहर का वीयूँ और हमें ये जब एंटर कर रहे तो हमें अनिकेत को ये फ्लार्स दिये थे और ये वेंडिंग मशीन लगी हुई अगर आपको कुछ खाना हो तो और साइड में आपने देखा कि वेटिंग करने के लिए ये प्रीमियम वाली साइड पर है सिटिंग सिटिंग है थोड़ी सी जिस पर कि लोग वेट कर सकते हैं घृपनि त्रेंबा और ये अपनी ट्रेंग आती हुई गुल्दर स्टेशन पर है और यहां से हम दोहाई जाएंगे को की सब से पहले स्टेशन साहिबबाद उसके बाद गाजवाद चेंटी ऑद गुल्दर तोहाई एक दोहाई डीपो है और हम भी अप एंटर करते हुए अपने प्रीमियम वाले में यह इसकी सीट्स है आपके सापनी यह कुछ ऐसा अरिमेंटर सीट्स का इसमें योग पर दिये हुए रैक्स इसमें आप अपना सामान रख सकते हैं और यह अनिकेट अपनी सीट्स चेंज कर रहा है ताकि यह बहार देख सके इसको भी बहार देखने में अच्छा लग रहा है अधिला स्टेशन गुल्दार है नेक्स स्टेशन इस अनिकेट में भी काफी एंजोई किया रैपिड रेल को अधिला स्टेशन अधिला स्टेशन आपको दबाना होता है जब आपका धर्वाज़ा खाला है और यह शेड्स हैं जो कि प्रीमियम में दिये हैं सिर्की दोच फीचर्स हैं और एक इसमें वेंडिंग मशीन है और इस साइड में सामान रखने का या जो भी रखने का यह और तीसरा फीचर वो शेड्स वाला था यह दो तीन फीचर एक्स्ट्रा हैं प्रीमियम में और बाकी उसका एक अलग एरिया है और हम यह वापीस जाते हुए यह लिफ्ट है वापीस जाने के लिए अब यहां से हम डाउन के लिए दबाएंगे एक ग्राउन फ्लोर है उसके बाद एक एक फ्लोर और है उसके उपर एक फ्लोर और है उसके उपर एक फ्लोर और है जिस पर ट्रेंच चल यह सब ऐसा व्यू है देखिए लिफ्ट में जाते हुए यह दोस्तों यह हैं यहां से कुछ आपको यह सब पार्किंग का एरिया हैं यहां पर कार भी पार्क होती है और पार्क होती है और यहां पर रास्ता है उतर से एंटर करते हैं उतर की तरफ तो दोस्तों यह अब हम पनी कार की तरफ जा रहे हैं पार्किंग में तो दोस्तों ये था रैपिड रेल का सफर हमें तो काफी मज़े आए आपको भी एक बार कम सिंगम ट्राइ करना चाहिए काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहा स्टेंडर्ड और प्रीमियम का थैंक्यू धन्यवाद